चार कंटेशन जो इस बार घर से बेगर होने के लिए पूरी तरह से नॉमिनेट हो चुके हैं इन में से आखिरकार कौन सा ऐसा कंटेशन है जिसका सफर इस सफते पूरा का पूरा खतम हो जाएगा जी हाँ आपको बता दें कि अलिमिनेशन को लेकर अब तक की सबसे बड़ी सिदा घर से बाहर होगा और उसका सफर 13 और 14 हफते में आकर पूरी तरह से खतम हो जाएगा यानि आने वाले हफतों में वो कंटेशन आपको बिग बॉस के अंदर पूरी तरह से नजर नहीं आने वाला है ऐसे में आखिर कौन सा है वो कंटेशन कहीं वो आपका फेवर्ड क कंटेशन तो नहीं चलिए आपको बताते हैं लेकिन इससे पहले चैनल पर नए है तो सब्सक्राइब कर लें साथ हमें घंटी के निशान को जरूर दबा दें आपको बता दें कि जैसा कि आप सब जानते हैं कि बिग बॉस के गर के अंदर एक बार फिर से नॉमिनेशन की सारी की सारी प्रक्रिया पूरी तरह से खतम हो चुकी है ऐसे में उन चार कंडेशन के नाम सामने आ चुके हैं जो पूरी तरह से नॉमिनेट हो चुके हैं और इन चारो कंडेशन में से ही कोई एक कंडेशन होगा जिसका सफर खतम हो जाएगा तो सबसे पहले आपको बताते हैं क तीसरा नाम निमरित को और आलवा लिया और चोथे नंबर पर हैं सिर्जिता डे ये चार कंटेशन इस अफ़ते घर से बेगर होने के लिए नॉमिनेट हो चुके हैं तो चलिए बात करते हैं कि चारों में से कौन से कंटेशन को सीधा सीधा बिक बोस घर से बेगर करने वाले हैं यानि जनता भी चाहती है कि वो इस अफ़ते सीधा सीधा घर से बेगर हो जाए जनता भी उसे घर के अंदर नहीं देखना चाहती तो पहले नमबर पर जिस कंटेशन का नाम सामने आ रहा है जिसे जनता काफी अच्छा सपोर्ट दे रही है और वो इस हफते घर से बेगर नहीं होगा वो है MC स्टैन जी हाँ ये चार कंटेशन जो घर से बेगर होने के लिए नॉमिनेट हुए हैं इनमें वोटिंग में पहले सुमबल को भी बिलकुल भी डरने के जरूरत नहीं है अब बारी आती है इन चारों में से बॉटम टू कंटेशन की जिनके ओपर एलिमनेशन की तलवार पूरी तरह से लटक चुकी है तो तीसरे नंबर पर है निमरित कोर आलवालिया जी हां निमरित कोर आलवालिया को सबसे कम वोट देती हुई दिखाई दे रही है जनता चाहती है कि सफते सिरजिता को सीधा सीधा घर से बेगर कर दिया जाए ऐसे में अब आपको ता दें कि ये पूरी तरह से तै हो चुका है कि सफते कोई और नहीं बलकि वाइल्ड कार्ड कंटेशन सिरजिता का सफर पूरी तरह से खतम हो जाएगा आप इसको लेकर क्या कहना चाते हैं हमें कमेंट करें और बिग बॉस से जुड़ी हारेक लेटस नीज करें हमारे चैनल को जुरू सब्सक्राइब करें